कब्ज हमारे द्वारा भोजन ग्रहण करने के बाद उसका पाचन संस्थान द्वारा पाचन होता है। इस प्रक्रिया में किसी भी प्रकार की रुकावट होती है तो फिर भोजन सही ढंग से नहीं पचता तथा अपच होती है और फिर कब्ज होती है। सही ढंग से मल का न निकलना कब्ज कहलाता है। सौंठ प्लस काली मिर्च प्लस पीपल को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बनाएं, सुबह शाम एक एक चम्मच लें। कब्ज दूर होगी। रात में दूध के साथ दो चम्मच ईसबगोल खाने से कब्ज में आराम मिलता है। रात को गर्म दूध के साथ एक चम्मच त्रिफला लेने से कब्ज दूर होगा। भोजन के साथ सुबह शाम पपीता खाने से कब्ज दूर होता है। सौंठ प्लस हरड़ प्लस अजवायन को समान मात्रा में पानी में उबालें तथा वह पानी लेने से कब्ज दूर होगा। पेट दर्द, एसिडिटी, अम्लपित्त, पेट में कब्ज के दौरान अम्लपित्त बनने लगता है। खट्टी डकारें आती हैं। पेट में भारीपन लगता है। कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होती। एक अजवायन का चूर्ण शहद में मिलाकर लेने से बदहजमी दूर होती है। दो डॉट अजवायन और नमक की फंकी गर्म पानी के साथ लें। तीन एक ग्राम सौंठ के चूर्ण में चुटकी भर हींग और सेंधा नमक मिलाकर सुबह शाम पानी के साथ सेवन करें।